बिस्मिल्लाइ रह्मान रहीम असलाम अलेकुम लेक्चर नमबर 61 सब्जेक्ट स्टैस्टिक क्लास फस्ट एर चैप्टर नमबर 9 पेज नमबर 372 question number 18 का भी पार्ट है if P is equal to Q अगर P किसके एकोल हो बेटा Q के एकोल हो N is equal to 10 और small N किसके एकोल है 10 के एकोल है find mean and variance हमने mean और variance मालूम करना है तो बेटा answer N मारे पास small N 10 के एकोल आगया P Q के एकोल है तो mean and variance मालूम करना है तो बेटा mean किसके एकोल होता है N P के एकोल होता है तो N की जगा पे N की value 10 आजाएगी तो mean किसके एकोल आजाएगा 10 P के एकोल आजाएगा इसी तरह बेटा variance किसके एकोल होता है N P Q के एकोल होता है तो N की जगा पे उसके value 10 आजाएगी P Q as it फिर उसने कहा है कि P और Q आपस में बराबर हैं P इकुल to Q तो इसका मतलब है और P और Q की वैलु किसके इकुल है 1 by 2 के इकुल है जब P और Q आपस में बराबर होते हैं तो उनकी वैलु भी क्या होगी बराबर होगी तो P भी 1 by 2 के इकुल है तो जहां भी बिटा P यूज हो रहा है मीन में तो वहां पे उसकी वालू फुट करवा देंगे 1 by 2 10 multiplied by 1 by 2 10 1 के साथ multiply होगा 10, 10 divided by 2 यह जाओगा 10 को 2 पे divide करेंगे तो मीन हमारे पास 5 आजाएगा इसी तरह बिटा वेरियंस में 10 as it, P की जगाप उसकी वालू 1 by 2, Q की जगाप उसकी वालू 10 by 2 nominator के साथ nominator multiply, denominator साथ denominator multiply 10 1 के साथ multiply होगा 10, 2 2 के साथ multiply होगा 4 तो 10 by 4 आजाएगा 10 को 4 पर डिवाइड करेंगे तो बिटा वेरियंस निकल आएगा जो किसकी एक्वल है 2.5 की एक्वल है उसके बाद C पार्ट है If a variable has a binomial distribution कि अगर मारा पास क्यों वेरियोबल है binomial distribution का 4 C X P की पावर X Q की पावर 4 माइस X वेर एक्स की रेंज के 0,1,2 से 3,4 तक determine its mean and variance हमने mean और variance मालूम करना है तो बेटा ये फार्मूला उस्ने दे दिया है 4 C X P की पावर X Q की पावर n-X हमने क्या मालूम करना है? मीन और variance मालूम करना है तो मैं पता binomial का formula क्या हता है? n C X P की पावर X Q की पावर n-X की एक्वल होता है इन दोनों को compare करेंगे बाइ comparing तो बेट N की value के आजाएगी 4 P की value के आजाएगी P और Q किसके equal आजाएगा Q के equal आजाएगा अब ही value फार्मॉले में put करवा देंगे में किसके equal होता है N की equal होता है N हमारे पास 4 है तो N की जग़ा पर 4 आजाएगा पी हमारे पास p के एकल तो p की जगा पर p आजाएगा तो में क्या निकलेगा 4p वेडियन्स किसकी इकल होता है n p q की इकल होता है n हमारे पास 4 आजाएगा p p के इकल है q q की इकल है तो वेडियन्स के वोजगा 4p की निकलाएगा Question No.18 का Deep part है It is estimated that 1 in 20 student is left handed कि 20 में से एक student के left-handed है तो peak इसके को लागया 1 by 20 के 1 को बेटा 20 पे डिवाइड करेंगे कि आजएगा 0.05 आजएगा What should be the sample size of student? Students की तदाइद कहोगी sample size sample size को बेटा small answer नोट करते है तो small answer हमने मालूम करना है the expected number of left-handed expected number किसे कहते है expectation of x को कहते है in the sample is 3 किसके equal है expectation of x 3 के equal है तो बेटा सबसे पहले हम expectation of x का formula लगाएगा expectation of x किसे कहते है mean को कहते है mean किसके equal होता है n p के equal होता हमें क्या चाहिए n चाहिए तो p multiply हो रहा है equal कि दूसरी side पर जाएगा expectation of x पर p divide हो जाएगा अब expectation of x की जाब उसकी value 3 पुट करवा देंगे p की जाब उसकी value 0.05 पुट करवा देंगे तो बेटा 3 को डिवाइड करेंगे 0.05 पे तो मारे पास sample size निकलाएगा जो किसके equal है 60 के equal है उसके बाद बेटा page number 394 पे long question है question number 9 the record of a heart specialist shows that 75% of the patient the operates survive कि जो वो operates वगारा करता है तो उसमें से 75% लोग के जिन्दा बज़ जते हैं शर्वाइव होते हैं तो P की की equal आजाएगा 75% की पहला काम कहा है कि बेटा इसकी percentage खतम करेंगे percentage कैसे खतम होगी कि 75 को 100 पे डिवाइड करेंगे तो बेटा 0.75 आजाएगा पी हमारे पास निकल आया हम फिर क्या मालूम करते हैं बेटा क्यों मालूम करते हैं क्यों किसके equal है 1-P की तो 1-P की जब इसकी value 0.75 1 में से 0.75 माइनस करेंगे तो 0.25 Q की value निकल आएगी इस वोने पार्टेकलर डे ही उपरेट सिक्स पेशेंट कितने पेशेंट को उसने परेट किया है वे एक पार्टेकलर डे में सिक्स पेशेंट को तो small n किसकी equal आगा 6 की equal आगा हमने probability मालूम करनी है 5 दैन 4 पेशेंट विल सर्वाइब कितने मारे पास हैं fewer than 4 पेशेंट fewer कहते हैं बेटा less को तो pfx less than 4 की probability मालूम करनी है exactly 4 पेशेंट विल सर्वाइब exactly किसे कहते हैं equal को तो pfx is equal to 4 की probability मालूम करनी है at least 5 पेशेंट at least का मतलब 5 या 5 से जयर्दा तो pfx greater than or equal to 5 की probability हमने मालूम करनी है पहली बात बेटा सबसे पहले binomial का फार्मूला लिखेंगे pfx equal to x n c x p k power x q k power n minus x और x की range लिखेंगे 0 1 2 से लेकर n तक first part पेशेंट पेशेंट 4 यह हमने मालूम करना है तो पेशेंट 4 से कम क्या होता है 0 1 2 और 3 होता है तो pfx equal to 0 plus pfx equal to 1 अब जिस्ट क्या करना है बेटा जो उपर फार्मूला गिवन है इसमें वैलू पूट करवाने है small n की जवड़ा पर क्या जाएगा 6 x हमारे पास 0 है तो 6 ही 0 हो जाएगा pk power x p कितना है 0.75 x कितना है 0 तो पावर में 0 हो जाएगा तो ज़स्ट क्या करना है जहां पर 0 पूट करवाया था आप वहां पर बेटा 1 पूट करवा देंगे 6 c 1 0.75 की power 1 0.25 की power 6 minus 1 फिर plus cosine as it next की अगर ने x की value 2 पूट करवा देंगे तो जहां पर बेटा 1 पूट करवाया था वहां पर 2 पूट करवा देंगे 6 c 2 0.75 की power 2 0.25 की power 6 minus 2 plus cosine as it next बेटा x की value आ रही है 3 तो जहां फार्मूले में बेटा 2 पूट करवाया वहां पर 3 पूट करवा देंगे 6 c 3 0.75 की power 3 0.25 की power 6 minus 3 अब बेटा इसको calculator से direct solve करने है कैसे solve करने है calculator से bracket start 6 c calculator में c का option होगा c 0 bracket close फिर 0.75 bracket start करने है 0.75 फिर bracket close करने है cap का sign देना है cap में क्या है अब बेटा 0 पावर तो 0 डाल देंगे फिर bracket start 0.25 फिर bracket close 6 minus 0 की होता है 6 तो cap डाल के 6 डालेंगे equal का sign देंगे तो हमारे पास क्या है 0.000244 फिर 1 हमारे पास answer निकलेगा उसके बार next बेटा इसको भी same as solve कर लेंगे 6 c 1.75 की 1.25 पावर 6 minus 1 तो इसके मारे पास answer आएगा 0.004394 plus 6 c 2.75 पावर 2.25 पावर 6 minus 2 तो इसकी probability बेटा 2 की क्या निकलेगी 0.032958 plus का sign बेटा आज़िट फिर 63.75 पावर 3 0.25 पावर 6 minus 3 तो इसका answer क्या आएगा 0.131835 अब ये पेटा चारो values आपस में plus हो रही हैं तो इनको plus कर लेंगे 0.0002441 plus 0.004394 plus 0.032 958 plus 0.131835 तो मारे पास answer आजएगा 0.1694 की को second part है पेटा PFX equal to 4 की probability मालूम करनी है तो बेटा फार्मुले में value put करवाएगा N C X N 6 है C 4 हो जाएगा P की पावर X P.75 है पावर X कितना है हमारे पास 4 है तो 4 आजएगा Q की पावर N minus X Q कितना है बेटा 0.25 की पावर N minus X N हमारे पास 6 है minus X 4 है तो 6 minus 4 हो जाएगा इसको बेटा केल्कुलेटर से debt solve करना है debt कैसे solve करेंगे अभी बताया है दुबारा revise कर देखें तो लिऄ केल्कुलेटर से bracket start 64 फिर bracket close फिर bracket start 0.75 bracket close फिर future capsか sign पावर में 4 है तो 4 टाल देंगे फिर बेटριट start 0.25 फिर bracket close फिर茶 का sign 6 में से 4 जाएगा उसके बाद बेटा थर्ड पार्ट है P of X greater than equal to 5, 5 या 5 से ज्यादा बेटा 5 या 5 से ज्यादा क्या होता है P of X equal to 5 plus P of X equal to 6 6 से उपर नहीं जाना, उसकी रिजन क्या है क्या है क्योंकि समाल है नमारे पास 6 है तो बेटा फार्मॉले में value put करवा देंगे 65.75 की पावर 5, 0.25 पावर 6 माइनस 5 प्लस का साइन एजिट, next क्या करेंगे जहां पे 5 put करवा है वहां पे 6 put करवा देंगे 66.75 पावर 6, 0.25 पावर 6 माइनस 6 बेटा इसको भी calculator साल्व करेंगे 65.75 की पावर 5, 0.25 पावर 6 माइनस 5 तो इसकी मारे पास value आएगी 0.3559 प्लस का साइन एजिट, फिर next को भी साल्व कर लेंगे 66.75 पावर 6, 0.25 पावर 6 माइनस 6 तो इसकी value आजाएगी 0.1779 दोनों values प्लस हो रही हैं तो बेटा दोनों को प्लस कर लेंगे 0.3559 प्लस 0.1779 तो मारे पास पर बेबल टी निकल आएगी P of X greater than equal to 5 की जो किसकी equal है 0.55339 की equal है ओके बेटा, आलाँ आफेज